Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मेरे YouTube channel kitchen with Alka में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो मिले सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं।
दोस्तों, क्या आपको करेले की भरवा सब्जी बनाना झंझट का काम लगता है? तो आप इस तरीके से बनाएं, ये बिल्कुल भी झंझट का काम नहीं लगेगा। इसे बनाना बहुत आसान है। मैंने ले लिया है कटी हुई प्याज, मिर्ची लिया है, लहसुन और अदरक थोड़ी सी। इसको हमें वेजिटेबल चॉपर में चॉप कर लेना है। अगर हम इसे मिक्सी में पीसेंगे तो इसमें काफ़ी पानी निकलता है, जिसे हमें कढ़ाई में डालकर सुखाना पड़ता है। तो यहाँ ये झंझट बिल्कुल नहीं है। ये फटाक से चॉप हो गया और ये रेडी है। इसमें बस हमें मसाले डालना है और ये भरने के लिए तैयार हो जाएगा। मैंने ले लिया है मसाला, कलौंजी मसाला, जो कि मैं इकट्ठा ही बना कर रख लेती हूँ। और हल्दी पाउडर डाल दिया है, अमचूर पाउडर, मिर्ची, नमक स्वादानुसार डालकर इसे मिला लेना है। अगर आप कलौंजी मसाला का वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप देख सकते हैं। अभी करेला को चाकू से खुरचते हुए छीलेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं छीलना है, बस ऊपर का हल्का सा छिलका निकाल देना है। और इन छिलकों को हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम करेला पकाते टाइम किनारे किनारे डाल देंगे तो ये भी साथ में पक जाता है और मसालों के साथ बहुत अच्छा लगता है। करेला को छीलने के बाद हम इसको बीच से चीरा लगाएंगे ताकि इसमें हम मसाले भर सकें। सभी करेलों को छील लिया है और बीच में चीरा लगा दिया है। अब इनमें हम डालेंगे मसालों को, चाहे चम्मच से डालें या हाथ से दबाकर इसे दबाते हुए भरेंगे ताकि ये निकले नहीं। करेला बिल्कुल तैयार है पकने के लिए। करेला का छिलका भी साथ में पकने के लिए रेडी है। कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है, तेल थोड़ा ज़्यादा ही लेना है और इसमें हम डाल देंगे सभी भरवा करेले को। जब सभी करेलों को हम डाल दें तो साइड साइड में करेले का छिलका भी डाल देंगे और ये भी साथ में पक जाएगा। इसको थोड़ी देर ढककर पकाते हैं और बीच-बीच में इसे हम चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। कढ़ाई मोटी तले की होनी चाहिए और हमें धीमी आंच पर पकाना है ताकि ये अच्छे से भुने। तेज़ आंच पर पकाएंगे तो करेला जल जाएगा और अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। अभी इन करेलों को हमने पलट पलट कर अच्छे से सुनहरा भून लिया है और इसके छिलके भी देखिए कितने अच्छे भुन करके तैयार हैं और ये मसालों के साथ मिलकर बहुत अच्छा लगता है। तो छिलके को बिल्कुल भी फेंके नहीं, इसको साथ में पका लें और करेला बनकर के तैयार है। ये सब्ज़ी बिना किसी झंझट के बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इससे हमें करेला की भरवा सब्जी बनाने में कोई दिक्कत भी नहीं होती है और बोरिंग भी नहीं लगता है कि इसमें बहुत टाइम लगे। तो जब भी भरवा करेले की सब्ज़ी खाने का मन करे तो इस तरीके से आप फटाक से बना करके तैयार करें और गर्मा गर्म इसे रोटी के साथ सर्व करें। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है, आप इसे ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।
आप अपने काम को आसान करने के लिए कलौंजी मसाला पहले से बनाकर तैयार करके रखें। कलौंजी मसाला का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप चाहे तो देख सकते हैं। एक बार बनाकर रख ले तो इसे चार पाँच महीना आराम से हम यूज कर सकते हैं और कोई भी भरवा सब्जी बनाना चाहें तो फटाक से बन करके तैयार हो जाती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching my video.